वात, अचार और चमत्कार। जी हाँ, आज इस टॉपिक में हम बात करेंगे अचार के बारे में। आप में से बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि अचार जो होता है वो हमारे भारत में जो है बहुत अलग अलग टाइप के अचार खाए जाते हैं। आम का अचार, करौंदे का अचार, मेथी का अचार, कटहल का अचार, ऐसे बहुत सारे टाइप के अचार हम खाए जाते हैं। तो ये अचार की गुण क्या है, ये किसे खाने चाहिए, किसे नहीं खाना चाहिए, आज जानेंगे वो पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज हम बात कर रहे हैं अचार के चमत्कार के बारे में। आप में से बहुत सारे लोगों ने अचार अपनी लाइफ में खाया ही होगा, या जब भी हमें खाने में टेस्ट चाहिए होता है, सपोज कि पराठा खा रहे हैं तो उसके साथ आंवले का अचार, आम का अचार, लहसुन का अचार, करौंदे का अचार, कटहल का अचार, ऐसे अलग अलग टाइप के अचार हमें खाने या देखने मिलते हैं। तो इन अचार की प्रॉपर्टीज़ क्या है? तो सबसे पहले मैं आपको बोलूँगा, अगर आपको वात की कोई भी तकलीफ़ है, मतलब आप वात प्रकृति वाले हैं, आपकी भूख फिक्स नहीं है, कभी आपको बहुत ज़्यादा भूख लगती है, कभी लगती नहीं, कभी पाचन बहुत अच्छे से हो जाता है, कभी नहीं होता, पेट में गैसेस बहुत ज़्यादा होने की तकलीफ़ है, गैस निकलती नहीं है या पेट में गैस फंसी रहती है, इस तरह की अगर आप समस्याओं से परेशान हैं तो आप अपनी डाइट में अचार ज़रूर लाइए। क्यों लाइए? आप तो बोलोगे कि आयुर्वेद की दवाइयों के साथ तो अचार मना है, या बहुत सारे डॉक्टर बोलते हैं कि भाई अचार मत खाना अगर बीमारी है तो। तो समझ लेते हैं। देखिए, आयुर्वेद में ऐसा बोला गया है कि दुनिया में हर एक चीज़ औषधि है, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो औषधि ना हो, बस यूज़ करने के तरीके पे डिपेंड करता है। अब एक एग्जाम्पल से हम समझ लेते हैं। चलिए कि आपके घर पे आम का अचार है, ठीक है, वो अचार बनता कैसे है? तो अचार में आप देखेंगे हमेशा कोई एक चीज़ होगी, आम होगा, आंवला होगा, करौंदा होगा या फिर मेथी होगी, ऐसे कोई भी एक चीज़ होगा, ठीक। तो एक तो जिस चीज़ का आप अचार बना रहे हो वो, फिर उसमें डाले जाते हैं मसाले, तेल और उसमें डाला जाता है नमक। अब ये जो सारे के सारे आइटम हैं, जैसे मेथी जैसे आइटम होते हैं या जो उसमें मसाले लगाए जाते हैं, आम का अचार बनता कैसा है तो आप देख लो, आम, कच्चे आम को पहले काट लेते हैं, उसे सुखाते हैं, फिर उसके अंदर मसाले लगा के उसको तेल में सुखा लेते हैं, फिर तेल में डाल के उसको रख देते हैं और अचार बन जाता है। अब ये जो टेक्निक है, इसमें सारे जो भी द्रव्य यूज़ किए जा रहे हैं या जो भी चीज़ें यूज़ की जा रही है वो सब अग्नि बढ़ाने वाले आइटम है। जैसे कि सबसे पहले कोई भी अचार होगा तो उसकी एक प्रॉपर्टी होगी कि वो नेचर में खट्टा होगा, ठीक। अब खट्टा जो रस होता है, जिसे कि हम संस्कृत में अम्ल रस बोलते हैं, उसकी जब आप प्रॉपर्टीज़ पढ़ते हैं तो वो वात के लिए बहुत ही कमाल की दवा है, खास करके रुका हुआ वात, ऐसा वात जो कि शरीर में अटका हुआ है। आप में से ऐसे लोग जो बोलते हैं कि पेट में हवा बनती है, पेट में गैस बनती है, बट वो निकलती नहीं, पेट में गोले जैसा कुछ ना कुछ घूमते रहता है और अगर वो गैस निकल जाए तब जाकर कहीं रिलीफ होता है, इस तरह की तकलीफ है तो खट्टा रस बहुत फ़ायदेमंद है।
ऐसे लोग जिनको बहुत ज़्यादा हार्ड स्टूल होता है, बहुत ज़्यादा कड़क मल होता है, बार बार लेटरिन के यहाँ पे फिशर कट्स पड़ जाते हैं, हाथ पैर में कट्स पड़ जाते हैं, जिनको ठंडी बर्दाश्त नहीं होती है या जिनकी भूख इक्वल नहीं है, उन सारे लोगों के लिए खट्टा रस बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि खट्टा रस अग्नि बढ़ाने का भी काम करता है, वो अचार के अंदर होते हैं। फिर अचार के अंदर क्या होते हैं? मसाले। अब जितने भी मसाले हैं, चाहे वो लाल मिर्च या काली मिर्च हो या फिर आ, मेथी के दाने हो या कलौंजी हो, इन सारी चीज़ों के आप गुण पढ़ेंगे तो वो नेचर में गर्म है, ठीक, गर्म है और अग्नि बढ़ाने वाले हैं। तो ऐसे लोग जिनकी अग्नि डाउन है, जिनको खुल के भूख नहीं लगती, खाने में मज़ा नहीं आता, खाना देख के ऐसा लगता है यार दूर हटा दो, बस सामने मत लाओ, तो जिनको खाने में टेस्ट चाहिए, इसलिए कई बार आप अचार शब्द सुन के ही मुंह में पानी आने लग जाता है। क्यों? क्योंकि वो खाने में रुचि पैदा करता है, खाने में इंटरेस्ट पैदा करता है। अब जो भी फूड या खाना भोजन होता है उसका एक गुण ये है कि उससे तृप्ति मिलनी चाहिए, मतलब सेटिस्फेक्शन, संतुष्टि मिलना चाहिए। अगर खाना खा के आपको संतुष्टि नहीं मिल रही है, सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही है, तो आप हमेशा ये देखेंगे कि आप कुछ ना कुछ खाते रहेंगे। खाना होने के बाद भी आप कुछ च्युइंगम चबाएंगे या कुछ ना कुछ थोड़ा सा, जिन लोग मंचिंग की जिनको आदत होती है कि कुछ ड्राई फ्रूट्स खा लिया, कुछ नमकीन खा लिया, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो उन्होंने भोजन खाया है उस भोजन से संतुष्टि या सेटिस्फैक्शन नहीं मिला है, ठीक। तो ये जो मसाले हैं ये क्या करते हैं? अग्नि बढ़ाने का काम करते हैं और खाने में टेस्ट लाने का काम करते हैं। एक और मेन इंग्रेडिएंट सभी अचार में होता है, वो है तेल, ठीक। हम सभी जानते हैं कि वायु की जितनी भी बीमारियां हैं उसके लिए तेल सर्वश्रेष्ठ औषधियां हैं। तो ये जो अचार के अंदर तेल डाला जाता है वो वात को कम करने का काम करता है। तो खट्टापन रहेगा, खट्टा और नमक ये दो टेस्ट डोमिनेंट कोई भी अचार होता है। कई लोग थोड़े से मीठे अचार भी जैसे गुजरात साइड में वहाँ बनाते हैं, पर मेनली अचार का जो आप टेस्ट देखेंगे खट्टा, मीठा, नमक है। ये तीनों के तीनों टेस्ट किसको कम करते हैं? वात को कम करने का काम करते हैं। तो वात से रिलेटेड अगर आपको कोई भी तकलीफ हो रही है, चाहे वो जोड़ों का दर्द हो, चाहे आपको बहुत ज़्यादा ढकार आने की तकलीफ़ हो, बहुत ज़्यादा गैसेस बनने की तकलीफ़ हो, खाने में इंटरेस्ट ना आता हो, खाने का टाइम फिक्स ना हो, या हमेशा आपका जो डाइजेस्टिव फायर वो इरेगुलर है, ठीक है, इन सारी की सारी प्रॉब्लम्स को कंट्रोल करना है तो अचार उसमें सर्वश्रेष्ठ औषधि है। और अभी बारिश का मौसम चल रहा है, बारिश के मौसम में वात सबसे ज़्यादा बढ़ता है। इस वायु को कंट्रोल करने के लिए आम का अचार या फिर नींबू का अचार, आंवले का अचार, ऐसे कोई भी अचार आप अपने डाइट में ज़रूर रखिए, आपको बहुत सारा फ़ायदा मिलेगा। आप में से कुछ लोग बोलेंगे अच्छा दर्द में अचार खाना है, पागल हो गए हो क्या, खट्टा खाने से तो हमारा दर्द बढ़ जाता है। वो कौन सा दर्द है? आमवात वाला जो दर्द रहेगा, आमवात वाला दर्द मतलब जिन लोगों को खाना हजम नहीं होता और खाना हजम ना होने के कारण जिन्हें दर्द होता है, ऐसे लोगों के लिए अचार अच्छा नहीं है।
कफ और पित्त वाले हैं तो उनके लिए अचार अच्छा नहीं है, पर प्योर वात प्रकृति वाले हैं, रूखे सूखे हैं, कमज़ोर है, टीबी जैसी कोई बीमारी हुई थी या शरीर पूरा सूख गया है, भूख ही नहीं लगती है, ऐसी कोई भी तकलीफ़ आपको है तो आप अचार अपनी डाइट में ज़रूर रखिए और अचार ज़रूर खाइए। हाँ, अलग अलग प्रकृति के लिए अलग अलग टाइप के अचार आप ट्राई कर सकते हैं। जैसे कि आप वात प्रकृति वाले हो तो कोई भी खट्टा अचार आपको चल जाएगा, आम का अचार आपको चल जाएगा, करौंदे का अचार आपको चल जाएगा, जो भी खट्टा फल आपके नींबू का अचार आपको चल जाएगा वो आप ले सकते हो। पित्त वाले आप हो तो आंवला जो है, आंवले का अचार एकदम थोड़ी सी मात्रा में आप अपनी डाइट में इंट्रोड्यूस कीजिए, क्योंकि आंवला पित्त को कम करने का काम करता है। और अगर आप कफ प्रकृति के हो तो थोड़े से ज़्यादा ड्राई जो होते हैं, जैसे मेथी का अचार हुआ या फिर करेले का कई बार अचार मिलता है, इस तरह के अचार खाने आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगे। अचार याद रखिए नेचर में गर्म होते हैं, कई बार पित्त बढ़ाते हैं, तो आप में से जिनको हीट रिलेटेड तकलीफ़ है, गर्मी बहुत लगती है, एसिडिटी है, खट्टा कड़वा पानी आने की तकलीफ़ है, हाथ पैर में जलन है, ऐसी कंडीशन में आपको अचार अवॉइड करना चाहिए या उसकी मात्रा भी रख रहे हैं तो एकदम थोड़ा सा केवल टेस्ट बढ़ाने के लिए होना चाहिए। वरना कई लोग क्या करते हैं कि केवल पराठा ले लेंगे, अचार ले लेंगे और वही पराठा अचार ज़्यादातर खाते हैं और फिर उनको एसिडिटी जैसी तकलीफ़ होती है। पर अगर आपको वात की तकलीफ़ है तो अचार आप अपनी डाइट में ज़रूर रखिए। वात के सभी के सभी रोग, चाहे वो ड्राई स्किन हो, ड्राई हेयर हो, कान में आवाज़ आती हो, मुंह सूखने की तकलीफ़ हो, गला बार बार सूखता हो या बहुत ज़्यादा डकार आने की तकलीफ़ हो, शरीर में कहीं दबा रहे हैं तो डकार आ रही है, पेट में वायु अटकी हुई है, वो गैसेस बहुत निकलती है, प्रेगनेंसी हुई है, प्रेगनेंसी के बाद अगर खाना है तो आप अचार खा सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। आपके बच्चे को या किसी को खाने में टेस्ट नहीं आ रहा है तो ऐसे सारे के सारी चीज़ों में आप अचार यूज़ कर सकते हो। इसलिए तो हमारे देश में आप देखोगे कि जब अब थाली रखी जाती है तो उसमें थोड़े थोड़े कुछ आइटम रखे जाते हैं, जैसे कि उसमें से एक अचार रहता है, चटनी रहता है, थोड़ा सा सलाद रहता है या सिरका रहता है, ये थोड़ा या पापड़ होता है। ये सारे आइटम क्यों होते हैं? इनकी मात्रा आप देखो हमेशा थोड़ी रहेगी, ऐसा नहीं कि अचार इतना सारा दिया जाएगा। ये थोड़े से आइटम इसलिए रखे जाते हैं क्योंकि आप जो खाने में हैवी आइटम खा रहे हो वो प्रॉपरली हजम हो सके, आपकी अग्नि अच्छी बनी रहे और खाने में आपको टेस्ट आए, क्योंकि भोजन का सबसे मेन उद्देश्य है तृप्ति संतुष्टि मिलना, तो वो काम अचार आपके बॉडी में करके देता है। बारिश का मौसम चल रहा है, आप में से जो भी वात प्रकृति के लोग हैं या वात की बीमारियों से परेशान हैं, अब वात के ऊपर मैंने ऑलमोस्ट 20-50 से ज़्यादा वीडियो डाले होंगे, आप वो देख सकते हैं। तो उन वात वात की समस्याओं में आप अपनी डाइट में अचार ज़रूर इंट्रोड्यूस कीजिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और किस टॉपिक पर आप वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी आप हमें बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।